देखिए सवाल नंबर इक्कीस, इक्कीस का पहला कहता है कि उनचास को सात विषम संख्याओं के योग के रूप में लिखिए। ये जो उनचास लिखा हुआ है इसको आपको सात विषम संख्याओं के योग के रूप में लिखना है। तो देखिए सवाल नंबर इक्कीस, इक्कीस का पहला, इसको हम लिखते हैं एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ प्लस ग्यारह प्लस तेरह, एक दो तीन चार पाँच छः सात। ठीक है, देखिए सात विषम संख्याओं के योग के रूप में इसको हम लिख दिए। जब आप इसको जोड़िएगा तो ये हो जाएगा उनचास। तो उनचास को सात विषम संख्याओं के योग के रूप में लिख दिए, तो ये आपका आंसर है। ठीक है, यहाँ पर उनचास हम इसलिए लिखे ताकि आप इसको जोड़िएगा तो इतना बराबर उनचास हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ उनचास मत लिखिएगा। कह रहा है सवाल कि उनचास को सात विषम संख्या, देखिए एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह, ये सब विषम संख्या है और योग के रूप में लिखे हैं, और ये सभी को आप जोड़िएगा तो उनचास हो जाएगा। ठीक है, तो इसको इस रूप में लिखना है। दूसरा देखिए कहता है कि एक सौ इक्कीस को ग्यारह विषम संख्याओं के योग के रूप में लिखिए। ठीक है, तो देखिए एक सौ इक्कीस को हम लिख रहे हैं एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ प्लस ग्यारह प्लस तेरह प्लस पंद्रह प्लस सत्रह प्लस उन्नीस और प्लस इक्कीस। ठीक है, देखिए एक सौ इक्कीस को हम ग्यारह विषम संख्याओं के योग के रूप में लिख दिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह। जब आप इस सभी को जोड़िएगा तो इसका मान हो जाएगा एक सौ इक्कीस। ठीक है, तो एक सौ इक्कीस न लिख करके हम ये लिख दिए, दोनों में कोई अंतर नहीं है, और यही आपको कह रहा है लिखने के लिए, तो ये दोनों आंसर हो गया। देखिए सवाल नंबर बाईस कहता है कि निम्नलिखित प्रतिरूप का अवलोकन कीजिए और रिक्त स्थान भरिए। तो इसमें आपको ये दिया हुआ है, पहले आपको ध्यान से देखना है कि ये ग्यारह का वर्ग है तो इसको लिखा है एक सौ इक्कीस। ठीक है, फिर एक सौ एक का वर्ग है तो इसको लिखा है एक जीरो दो जीरो एक। फिर देखिए एक जीरो जीरो एक का वर्ग है तो इसको लिखा एक जीरो जीरो दो फिर जीरो जीरो एक। तो इसको बढ़िया से आपको ध्यान से देखना है कि इसको ऐसे क्यों लिखा, इसको ऐसे क्यों लिखा, मतलब कि इसको इस रूप में लिख रहा है, इसको इस रूप में लिख रहा है, इसको इस रूप में लिख रहा है। तो इसी के आधार पे आपको आगे भी लिखना है। जैसे ये लिखा है इसी को देखते हुए आगे आपको लिख देना है। ठीक है, तो देखिए हम देख रहे हैं कि यहाँ पे एक एक है तो ये लिखा है एक दो एक, यानी कि एक एक तो है, तो देखिए किनारे में एक एक लिख दिया है और बीच में लिख दिया है दो। फिर देखिए एक जीरो एक है तो हम देख रहे हैं कि देखिए एक एक है तो पहले लिखा एक एक और बीच में लिखा दो, यानी कि हम देख रहे हैं कि ग्यारह को लिख रहा है एक दो एक। देखिए ग्यारह है तो इसको एक दो एक लिख रहा है, फिर ग्यारह है तो इसको भी लिखा है एक दो एक, लेकिन बीच में जीरो है तो क्या किया कि इधर भी जीरो इधर भी जीरो लिख दिया है। फिर आगे देखिए एक एक है तो हम देख रहे हैं कि एक दो एक लिखा, ठीक है, क्योंकि ग्यारह को एक दो एक लिख रहा है तो ग्यारह को लिखा एक दो एक, लेकिन इसके बीच में दो जीरो है तो देखिए इधर भी दो जीरो लगाया है एक और दो के बीच में, और दो और एक के बीच में भी दो जीरो लगाया है। तो यहाँ देखिए यहाँ भी एक और एक है तो यहाँ लिखा है एक दो एक, और यहाँ पे खाली स्थान है, यानी कि यहाँ पे हमको भरना है कि यहाँ पे क्या होगा। तो देखिए बीच में जितना जीरो है उतना जीरो इधर लिखेंगे और उतना ही जीरो इधर लिखेंगे, क्योंकि इसमें भी देखिए ये दोनों में वैसा ही किया है। यहाँ पे एक जीरो है तो दोनों तरफ एक एक जीरो लिखा, यहाँ दो जीरो है तो इधर दो जीरो इधर दो जीरो लिखा है, तो हम भी वैसा ही लिख देंगे जैसे पहले लिखा हुआ है। तो यहाँ पे एक दो तीन चार जीरो है तो इसके बीच में लिखेंगे चार जीरो, एक दो तीन चार जीरो, और चार जीरो इधर भी लिख देंगे, ठीक है। जैसे वो पहले लिखा उसी को देखते हुए हम भी लिख दिए। अब देखिए यहाँ पे हमको भरना है पूरा, तो पहले क्या लिखेंगे, देखिए यहाँ भी एक है यहाँ एक है, यानी कि ग्यारह को लिख रहा है वन टू वन, तो हम लिख देंगे वन टू वन। अब देखिए इसके बीच में कितना शून्य है, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि ये दोनों के बीच में छः शून्य है, तो छः शून्य इधर लिख देंगे, दो दो चार दो छः, छः शून्य इधर लिखे और छः शून्य इधर भी लिख देंगे। तो इसी तरह से आपको खाली स्थान को भरना था और ये पूरा हो गया, ठीक है। सवाल नंबर तेईस देखिए, कहता है कि निम्नलिखित प्रतिरूप का अवलोकन करके रिक्त स्थानों को भरे। आपको देखिए ये और ये दिया हुआ है, इसको कैसे लिखा है इसको आपको ध्यान से देखना है, और इसको कैसे लिखा है इसको भी ध्यान से देखना है। तो ये दोनों को ध्यान से देखने के बाद आपको यहाँ पे देखिए तीन गो सवाल दिया है और यहाँ पे खाली स्थान दिया है कि यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा। तो इसी को देखते हुए इसको जैसे लिखा है उसी को देखते हुए यहाँ पे आपको भी भरना है, ठीक है। तो इसको ध्यान से देखिए कि 121 को यहाँ पे क्या लिख रहा है। तो देखिए एक दो एक, तो ऊपर में लिखा है बाईस का वर्ग, यानी कि देखिए यहाँ पे दो है, ठीक है, एक दो, तो देख रहे हैं कि एक और एक दो अंक है, ठीक है, फिर दो के बाद एक हो गया, यानी कि एक के बाद ऊपर गया, ऊपर से फिर नीचे आ रहा है, यानी कि एक के बाद दो गया, दो के बाद फिर एक पे आ गया, यानी कि कितना बढ़ा तो दो स्थान बढ़ा, फिर नीचे चला आया। तो यहाँ पे देखिए दो बार दो लिखा है और इसका वर्ग किया बटा नीचे में देखिए एक प्लस दो प्लस एक, यानी कि ये जो जो अंक लिखा हुआ है ये सभी अंक को नीचे जोड़ दिया है, ठीक है। फिर आगे देखिए यहाँ पे एक दो तीन, फिर दो एक, यानी कि ये ऊपर की ओर चढ़ा, एक से चढ़ना शुरू किया, कहाँ तक गया तीन तक, फिर तीन से नीचे आ गया, कहाँ एक पे। देखिए एक से तीन तक गया, फिर तीन से एक पे आ गया, यानी कि चढ़ाई चढ़ा तीन तक, फिर वापस एक पे आ गया। तो तीन बार देखिए तीन लिखेंगे, तीन तक गया, यानी कि तीन को तीन बार लिखेंगे और इसका वर्ग लिखेंगे, ठीक है। देखिए एक दो तीन, तीन तक गया, फिर नीचे आ गया, तो तीन का वर्ग लिखा। यहाँ पे देखिए एक से चलना शुरू किया, ठीक है, कहाँ तक गया दो तक, फिर दो से नीचे आ गया एक पे, तो दो था तो देखिए दो को दो बार लिखा और इसका वर्ग किया। इसमें देखिए एक से तीन तक गया, यानी कि तीन को तीन बार लिखा, ठीक है, तीन है तो तीन बार लिखा, दो है तो दो को दो बार लिखा, वर्ग किया है, ठीक है। और नीचे में देखिए एक दो, मतलब जितना इसमें अंक दिया हुआ है सभी अंक को जोड़ दिया है, ठीक है। तो इसको देखने से हमें पता चल रहा है कुछ, तो इसी को देखते हुए यहाँ पर देखिए हम लिखते हैं। जैसे यहाँ देखिए एक दो तीन चार, तीन दो एक, यानी कि इसमें एक से चलना शुरू किया, चार तक गया, फिर चार से वापस एक पे आ गया, तो चार तक गया, यानी कि चार को हम चार बार लिखेंगे और उसका वर्ग कर देंगे। और यहाँ पे क्या होगा ये हमको लिखना है। तो देखिए जितने भी अंक है इसमें, इस सभी अंकों को हम जोड़ देंगे, जैसा कि इस पहले इसने जोड़ा है। तो हम यहाँ पे जोड़ेंगे एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, फिर चार के बाद नीचे चले गया तीन प्लस दो प्लस एक, ठीक है। तो ये आंसर हो गया। यहाँ पे आपको भरना था तो हम भर दिए एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार और फिर प्लस तीन प्लस दो प्लस एक। फिर यहाँ पर हमको भरना है, तो देखिए देखिए ये संख्या है, तो जितना इसमें अंक है वो सभी अंक को देखिए नीचे तो जोड़ दिया है। अब कह रहा है कि यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आप लिखिए। तो देखिए हम इसमें देख रहे हैं कि एक से ही चलना शुरू किया तो कहाँ तक गया, पाँच तक, यानी कि एक से ये चलना शुरू किया तो ऊपर तक गया पाँच तक, फिर पाँच के बाद ये घटना शुरू हुआ, फिर एक पे आके रुक गया, फिर ऊपर से नीचे उतरना शुरू हुआ और एक पे आके रुक गया, यानी कि पाँच तक गया। तो हम यहाँ पे लिखेंगे पाँच को पाँच बार, एक दो तीन चार पाँच, और इसका वर्ग लिखेंगे।
क्योंकि देखिए ये समय भी किया है तो इसी को देखते हुए हम लिख रहे हैं। तो यहाँ देख रहे थे कि एक से तीन तक गया, तीन से एक तक आ गया, तो तीन को इसने तीन बार लेके वर्ग किया था। इसमें देख रहे थे कि एक से दो तक, दो तक गया फिर वापस आ गया, तो दो को इसने दो बार लिख के वर्ग किया। इसमें देखिए एक से चार तक गया, यानी कि चार को इसने चार बार लिख के वर्ग किया। तो इसमें हम देख रहे हैं कि एक से पाँच तक गया, यानी कि पाँच को हम पाँच बार लिखेंगे और वर्ग कर देंगे, और नीचे तो लिखा हुआ है ये है, ठीक है। तो ये आंसर हो गया कि हम लिखे हैं, ये भी हम भर रहे हैं, तो ये मेरा आंसर है। अब इसमें देखिए, इसमें ऊपर भी लिखना है, नीचे भी लिखना है, ठीक है। तो इसको ध्यान से देखिए, इसमें देख रहे हैं कि एक से चलना शुरू किया ऊपर की ओर, कहाँ तक गया है, तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, छः तक गया है। उसके बाद फिर घटना शुरू हो गया, पाँच चार तीन दो एक, यानी कि छः से फिर नीचे उतर गया एक पे, ठीक है। तो कहाँ तक गया, छः तक गया। तो हम क्या करेंगे, छः को लिखेंगे छः बार, ठीक है, तीन बार और तीन छः बार। देखिए छः को छः बार लिखेंगे और फिर इसका हम वर्ग लिखेंगे, क्योंकि पहले भी इसने ऐसा किया, जैसा ये किया है वैसा ही हम कर रहे हैं, बट्टा, ठीक है। नीचे क्या लिखेंगे, तो इस संख्या में जितने अंक है सभी को अलग-अलग जोड़ देंगे। तो पहले एक है तो एक लिखेंगे प्लस, फिर दो है, फिर तीन है, फिर चार है, फिर पाँच है, फिर छः है। छः तक गया है, फिर वापस आया है एक तक, तो देखिए फिर प्लस लिखेंगे पाँच प्लस चार प्लस तीन प्लस दो प्लस एक, तो ये उत्तर हो जाएगा। तो देखिए तेईस नंबर सवाल को हम सॉल्व कर दिए, यही आपका उत्तर है।